दुनिया का पहला वैक्सीन रूस ने तैयार कर लिया है। इस वैक्सीन को अलग अलग स्तर पर बनाने के ऑर्डर भी कई देशों से मिल गए हैं, लेकिन इन सब के बाद भी इस वैक्सीन के सुरक्षित होने पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। वैक्सीन का रजिस्ट्रेशन कराने के लिए रूसी सरकार ने जो दस्तावेज़ पेश किए हैं, इसे जानने के लिए कि वैक्सीन कितना सुरक्षित है, उन दस्तावेज़ों के मुताबिक इसकी क्लिनिकल स्टडी पूरी नहीं हुई है और यही इस वैक्सीन के सुरक्षित होने पर सवाल खड़े कर रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन समेत दुनिया के कई वैज्ञानिकों ने इस वैक्सीन पर सवाल खड़े किए हैं। सामने ये भी आया है कि ट्रायल के नाम पर बयालीस दिन में सिर्फ 38 वॉलंटियर को ही इस वैक्सीन का डोज दिया गया है। इसके अलावा ये भी बताया गया कि तीसरे चरण पर रूस कोई भी जानकारी देने के लिए तैयार नहीं है और ये सब डब्ल्यूएचओ ने कहा है। रूसी सरकार ने दावा किया है कि हल्के बुखार के अलावा लोगों पर इस वैक्सीन का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखा गया, लेकिन दस्तावेजों का कहना है कि 38 वॉलंटियर्स में से 144 तरह के साइड इफेक्ट देखे गए हैं। ट्रायल के बयालीसवें दिन भी 38 में से 31 वॉलंटियर इस साइड इफेक्ट से परेशान नजर आ रहे थे। तीसरे ट्रायल में क्या हुआ, इस जानकारी को दस्तावेज में नहीं बताया गया है। वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन रूस के वैक्सीन पर सवाल खड़े कर रहा है, क्योंकि रूस के वैक्सीन से जुड़ी जानकारी अभी तक डब्ल्यूएचओ के साथ साझा नहीं की गई है। इसलिए संगठन को शक है कि रूस ने वैक्सीन बनाने के लिए दिए गए दिशा निर्देशों का पालन नहीं किया है और वो इसकी जानकारी भी नहीं देना चाहता। जिन लोगों पर इस वैक्सीन का ट्रायल हुआ, उनमें बुखार, शरीर में दर्द, शरीर का तापमान बढ़ना, जहां इंजेक्शन लगा है वहां खुजली होना और सूजन जैसे साइड इफेक्ट स्पष्ट नजर आए। इसके अलावा शरीर में ऊर्जा महसूस न होना, भूख न लगना, सिरदर्द, डायरिया, गले में सूजन, नाक का बहना जैसे साइड इफेक्ट कॉमन थे। रूसी राष्ट्रपति पुतिन ने माना है कि जब उनकी बेटी ने वैक्सीन का शॉट लिया तो उसे भी बुखार हो गया था, लेकिन वो जल्द ही ठीक हो गई। पुतिन ने दावा किया कि मेरी बेटी के शरीर में एंटीबॉडीज़ बढ़ी हैं। हालांकि इस दावे को भी सच साबित करने के लिए कोई सबूत नहीं दिया गया। रूस ने अब तक वैक्सीन के जितने भी ट्रायल किए हैं उससे जुड़ा साइंटिफिक डेटा पेश नहीं किया है। अब रूस के वैक्सीन बनाने में वाकई कोई जल्दबाजी नज़र आ रही है या रूस ने गाइडलाइन का पालन नहीं किया है, ये तो वही जानता है, या फिर दूसरे देश जो इसका विरोध कर रहे हैं वो रूस के वैक्सीन बना लेने से खुश नहीं है, इसलिए ये सब हो रहा है, ये कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन वैक्सीन का सीधा तौर पर अंदाज़ा तब होगा जब वो जनता के बीच मार्केट में उपलब्ध होगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.